हेलो फ्रेंड्स, तो Rekha ki rasoi चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही कम बजट में बहुत ही महंगी मिठाई बन करके तैयार होती है। और यदि आपने एक बार इस मिठाई को बनाकर खा लिया ना तो आप मार्केट की महंगी महंगी मिठाइयाँ खाना भूल जाएंगे। तो बहुत ही छोटी सी वीडियो, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और यदि आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो सबसे पहले इस मिठाई को बनाने के लिए हमें गैस पे कोई भी भारी तले की कढ़ाई या पैन लेनी है। इसमें मैंने दो चम्मच ठंडा पानी ऐड किया है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ हाफ लीटर फुल फैट दूध। तो आपके पास यदि नॉर्मल गाय की भी दूध है तो आप उसे भी ले सकते हैं, बट फुल फैट दूध से मिठाइयाँ वगैरह बहुत ही अच्छी बनती है। अब हमें यहाँ पे एक स्पैचुला लेनी है। तो स्पैचुला थोड़ी सी आप शार्प लीजिएगा, यानी कि जिसमें थोड़ी सी धार होती है ना, आप वैसी स्पैचुला आप यहाँ पे यूज़ कीजिएगा तो आपको आगे दिक्कत नहीं होगी। तो अब हम यहाँ पे दूध को पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर उबलने के लिए छोड़ देंगे, जब तक हम यहाँ पे एक आगे की प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी सी बाउल ली है और इसमें मैं ले रही हूँ आधा कप ठंडा पानी। यहाँ पे कोई भी गुनगुना पानी वगैरह नहीं लेना है, ठंडा पानी ही मैं यहाँ पे ले रही हूँ। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। तो ये नॉर्मल वाली चम्मच है जिसका यूज़ हम लोग घर में खाना वगैरह खाने के लिए करते हैं। तो बस उसी चम्मच से मैंने यहाँ पे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है और इसे पानी के साथ अच्छे से घोल लेंगे, कोई भी लम्स इसमें नहीं होने चाहिए। तो ये देखिए कॉर्नफ्लावर बहुत ही अच्छे से पानी के साथ मिक्स हो चुकी है। तो अभी इसे मैं साइड पे रखती हूँ। अब इधर मैं दूध को चेक कर ले रही हूँ। तो दूध भी उबलते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और दूध की क्वांटिटी आप देख रहे हैं पहले से थोड़ी सी कम हो चुकी है और दूध काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। साइड में जो मलाई वगैरह आ गई है इसे हम अच्छे से छुड़ा करके दूध के साथ ही मिक्स कर देंगे। अब मैं यहाँ पे मीठे के लिए चीनी ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे लगभग मैंने ती-, तीन से चार चम्मच चीनी ऐड करी है, क्यों, क्योंकि इस मिठाई में बहुत ज़्यादा चीनी नहीं लगती है। जब दूध सूख जाती है ना तो इसमें नेचुरली मीठापन आ ही जाता है। तो यहाँ पे बहुत ही कम चीनी का यूज़ मैं कर रही हूँ। तीन से चार चम्मच ही मैंने यहाँ पे चीनी डाली है और इसे हम चीनी को दूध के साथ अच्छे से मेल्ट होने देंगे। अब यहाँ पे देखिए चीनी दूध के साथ मेल्ट हो चुकी है और इसे उबलते हुए फिर से चार मिनट हो चुके हैं, यानी कि टोटल मैंने इसे आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाया है और दूध की क्वांटिटी एकदम यहाँ पे आधी हो चुकी है, यानी कि मैंने हाफ लीटर दूध लिया था, अब यहाँ पे ढाई सौ एम एल हमारा ये दूध उबलते हुए बच चुका है। तो अब यहाँ पे गैस का फ्लेम एकदम से लो रखेंगे और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर। अब चूँकि मिठाइयाँ बन रही है तो इसमें कोई ना कोई फ्लेवर तो जाता ही है, तो मुझे मिठाइयों में इलायची का फ्लेवर सबसे ज़्यादा पसंद है। आप चाहें तो यहाँ पे केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं या रोज़ एसेंस भी डाल सकते हैं, बट मिठाइयों में मुझे सबसे ज़्यादा टेस्टी इलायची का ही फ्लेवर लगता है। तो मैंने यहाँ पे इलायची ही ऐड करी है। चार इलायची को मैंने अच्छे से उसके बीज को कूट लिया है और कूट करके इसमें ऐड कर दिया। अब यहाँ पे देखिए दूध जो है ना पहले से काफ़ी थिक हो चुकी है। तो अब इसी स्टेज पे हम क्या करेंगे कि ये जो मैंने कॉर्नफ्लावर का जो घोल तैयार किया था ना उसे धीरे-धीरे करके इसमें ऐड कर देंगे। जैसे ही कॉर्नफ्लावर का घोल दूध के साथ मिक्स करेंगे तो यहाँ पे जो दूध है ना एकदम से थिक होना स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि अब हमें इसे लगातार चलाते हुए ही पकाना है।
पहले मैं इसे छोड़ छोड़ करके चला रही थी, बट जैसे ही कॉर्नफ्लावर का घोल इसमें ऐड करेंगे तो दूध जो है यहाँ पे एकदम से गाढ़ी होना स्टार्ट हो जाएगी और यदि आप इसे चलाने से छोड़ देंगे तो ये नीचे तले में बहुत ही जल्दी चिपक जाती है। तो यहाँ पे ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी। जैसे ही आप कॉर्नफ्लावर का घोल इसमें ऐड करेंगे, इसे लगातार चलाते हुए ही आप पकाइएगा। तो यहाँ पे देखिए, बस एक से डेढ़ मिनट का ही टाइम लगता है कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद और बहुत ही जल्दी ये थिक होना स्टार्ट हो जाती है। आप इसमें देख रहे होंगे इसमें बड़े बड़े बबल्स आने लगे हैं। तो बस अब हम इसे लगातार डेढ़ से दो मिनट तक इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे और आप देखेंगे कि बहुत जल्दी इसकी कंसिस्टेंसी एकदम से चेंज हो जाएगी। आप चाहें तो इस मिठाई में थोड़ा सा फूड कलर या फिर केसर के कुछ धागे भी डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं ऐड कर रही हूँ। विदाउट कलर मैं इसे बना करके तैयार करूँगी। और इस मिठाई को मैं आपको बता दूँ कि ये राजस्थान में मिलने वाली बहुत ही महंगी मिठाई है। राजस्थान में इस बर्फ़ी को आठ सौ रुपये किलो तक बेचा जाता है। तो आप इस मिठाई को घर पे बहुत ही कम बजट में बना करके तैयार कर सकते हैं। होली हो, दिवाली हो या कोई भी ओकेज़न हो तो आप इस तरीके से मिठाई घर पर बना सकते हैं। बहुत ही ईजी ट्रिक है और बहुत ही इंस्टेंट ये मिठाई बन भी जाती है। और खाने में तो इतनी ज़्यादा ये लाजवाब लगती है ना कि आप महंगी महंगी बाज़ार की मिठाइयाँ खाना भूल जाएंगे। स्वादिष्ट के साथ साथ ये मिठाई बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है क्योंकि इसमें मैंने कोई भी घी या ऑयल का यूज़ नहीं किया है और बहुत ही कम बजट में घर में ये मिठाई बन करके तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना एकदम से चेंज होने लगी है, यानी कि ये पैन को छोड़ने लगा है। तो अब इसी स्टेज पे मैं इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। अब बारी आती है इस मिठाई को सेट करने के लिए। तो आप इसे किसी भी प्लेट में, थाली में या कोई भी इस तरह की कंटेनर में आप इसे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे। ऑयल या घी आप कुछ भी ले सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे एक बटर पेपर लगा देंगे ताकि मिठाइयाँ जो है सेट होने के बाद जब जम जाएगी तो बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। तो यहाँ पे आप बटर पेपर ज़रूर से लगाइएगा, उससे मिठाई जो है डिमोल्ड करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होती है। तो यहाँ पे मैंने इसे ग्रीस कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो हमारी मिठाई का जो मिक्सचर तैयार है अच्छे से ठंडा हो चुका है और ये पहले से और भी ज़्यादा थिक हो चुका है। तो अब हम इसे इस बटर पेपर पर निकाल देंगे और इसे अच्छे से कंटेनर में फैला देंगे। तो बहुत ही इजी तरीके से मिठाई सेट भी हो जाती है। बस इसे हमें कोई भी फ्रिज वगैरह में रखने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर ही दो से तीन घंटे के लिए रख दीजिए और यदि बहुत ही ज़्यादा जल्दी है तो आप इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। फ्रीज़र में नहीं रखना है, बस ऐसे ही फ्रिज में रख दीजिए तो और भी अच्छे से मिठाई सेट हो जाती है। और यदि फ्रिज में नहीं भी रखना चाहते तो आप इसे दो से तीन घंटे के लिए पंखे के नीचे रूम टेम्परेचर पर आप इसे रख सकते हैं, तो मिठाई बहुत ही अच्छे से सेट हो जाती है। आप यहाँ पे चाहें तो इसकी गार्निशिंग के लिए ऊपर से थोड़ी बहुत ड्राई फ्रूट्स, पिस्ता वगैरह लगा सकते हैं, बट मैं इसे ऐसे ही सेट होने के लिए रख रही हूँ। तो मैं इसे फ्रिज में नहीं रखूँगी, ऐसे ही मैं रूम टेम्परेचर पे इसे दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दे रही हूँ। तो दो से तीन घंटे बाद मैं फिर से आपको इसकी वीडियो दिखा रही हूँ। यहाँ पे देखिए हमारी मिठाई जो है दो से तीन घंटे में बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। अब ये हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रही है, तो मैं आपको इसे डिमोल्ड करके दिखा रही हूँ। तो ये देखिए बहुत ही ईजिली ये डिमोल्ड भी हो जाती है और इसका बटर पेपर मैं हटा दे रही हूँ। तो ये देखिए बटर पेपर लगाने से मिठाई बहुत ही अच्छे से सेट हो जाती है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। इस तरीके से आप देख सकते हैं जब मैं इसे हाथों में उठा रही हूँ तो ये टूट भी नहीं रही है, यानी कि बहुत ही अच्छे से मिठाई सेट हो चुकी है। तो अब मैं इसकी गार्निशिंग थोड़ी सी कर लेती हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास चांदी वर्क है तो मैं इसके ऊपर लगा दे रही हूँ। यदि आपके पास है तो आप लगा सकते हैं, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हो, ऐसे भी खा सकते हो। बट थोड़ी सी लगा देने से ये ये मिठाई थोड़ी ज़्यादा ही टेम्पटिंग लगती है। तो मैं यहाँ पे लगा दे रही हूँ इस पर चांदी वर्क। आप चाहे तो इस पर एक पिस्ता वगैरह लगा सकते हैं। तो पिस्ता या ड्राई फ्रूट्स आप जो भी लगाना चाहते हैं, जब मिठाई का जो मिक्सचर है गीला रहे उसी समय आप यहाँ पे लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो मिठाई है ना सूखने के बाद इस पर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं लगा सकते हैं। तो इसकी गार्निशिंग आप सूखने के बाद सिर्फ चांदी वर्क या गोल्ड प्लेटेड वर्क से ही कर सकते हैं। तो अब चलिए मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। तो आप यहाँ इसकी कटिंग अपने अकॉर्डिंग जैसे मन वैसे कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे डायमंड शेप में भी कट कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे नॉर्मल स्क्वायर शेप में ही कट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने स्टील वाली स्के, स्केल से मिठाइयों को कट किया है। इससे बहुत ही ईजिली मिठाई कट हो जाती है और इस मिठाई का जो टेस्ट है ना बिल्कुल ही काजू कतली के जैसी लगती है। तो आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ईजी है इसे बनाना और बहुत ही कम बजट में बन जाती है। और इसे खाने के बाद कोई बता ही नहीं सकता कि इसे आपने किन चीज़ों से बना करके तैयार किया है। अब यहाँ पे एक नाइफ़ से क्या करेंगे ना, इसमें थोड़ा थोड़ा मैं इस तरीके से कट लगा दे रही हूँ, इससे मिठाई का लुक और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो आप यहाँ पे इस तरीके से मिठाई में कट लगा करके डिज़ाइन बना सकते हैं या फिर इस तरीके से प्लेन भी आप इसे रख सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी ट्रिक है मिठाई बनाने का। इस तरीके से आप किसी भी ओकेज़न पे, होली हो, दिवाली हो या दशहरा हो, तो आप इस मिठाई को बना करके ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही ईजी और बहुत ही इंस्टेंट बन जाती है। तो फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। और यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो सके। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपीज़ के साथ। Thank you for watching.